Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आप लोग कैसे हो जरूर से बता रहा, उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। और मेरा नाम है राहुल जायसवाल और आपका स्वागत है हमारे इस बेहतरीन यूट्यूब चैनल JR tutorials में। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि हमने इलेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए बहुत ज्यादा मेहनत करके सभी वीडियोस, सभी सब्जेक्ट के वीडियोस डालना शुरू कर दिया, चाहे वो साइंस सब्जेक्ट के पीसीएमबी हो, चाहे कॉमर्स सब्जेक्ट का जो एसपी इको और जो आपका ओसीएम सब्जेक्ट है, वो सभी के लेक्चर बाय लेक्चर वीडियोस अच्छी तरीके से हमारे चैनल पे आ रहे हैं। आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट है, अच्छी तरीके से वीडियोस देखो और पढ़ाई करो, जितना हो सके अच्छे मार्क्स आपके एग्जाम में लाना। और eleventh standard is the base of twelfth, जितना स्ट्रांगली आप इलेवेंथ करोगे उतना अच्छा आपका ट्वेल्थ जाएगा। और सिर्फ इतना ही नहीं, ट्वेल्थ तो आपका चलो एक बेसिक क्राइटेरिया है एलिजिबल होने का, लेकिन मेन टारगेट तो आप लोग का जेई, नीट, एमएचटीसीडी जैसा एग्जाम होगा। तो इलेवेंथ यार बेसिक होता है कोई भी चीज़ का, इलेवेंथ नहीं करोगे ना तो आपका सिलेबस धरा का धरा रह जाएगा, क्योंकि आप जानते हो कि इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ दोनों मिला के सीईटी पूछता है, जेईई पूछता है या फिर नीट पूछता है। तो अच्छी तरीके से पढ़ लो, खासकर बायो आज सब्जेक्ट जो लाया हूँ वो आपके नीट के लिए प्रिपरेशन के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एमएचटीसीटी करना चाहते हो तो उसके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जो भी चैप्टर्स हम पढ़ा रहे हैं एकदम डिटेल में पढ़ा रहे हैं, आप देख सकते हो आज चौथा चैप्टर पे पहुंच चुके हैं ऑलरेडी। एक बार हमने ऑलरेडी सिलेबस आपका बहुत सारे सब चैप्टर्स को पढ़ा के कंप्लीट किया हुआ है। आप देखोगे पिछले साल तक हमने व्हाइट बोर्ड पे बहुत सारी चीजें पढ़ाई है, नया डिजिटल बोर्ड लगा, सेटअप लगा, फिर भी आप लोग के लिए नए नए वीडियोस रिकॉर्ड कर रहे हैं। लगातार चौथा चैप्टर जिसका नाम है दोस्तों Kingdom Animalia लेकर आ गए हैं और इसका आज हमारा लेक्चर नंबर तीसरा है और एक दो लेक्चर लगेंगे, ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। बहुत बेहतरीन तरीके से ये चैप्टर हमने कवर किया है। Kingdom Animalia one of the most demanded lecture था आप लोग का, और इसीलिए हम मैं खुद आके पढ़ा रहा हूं आप सभी को। जैसा कि आप जानते हो शेड्यूल मेरा काफी ज्यादा बिजी है, बहुत सारे स्टैंडर्ड को अलग अलग सब्जेक्ट्स पढ़ाता हूं, लेकिन यार शेड्यूल बिजी होने के बावजूद आप लोग का जो डिमांड था वो फुलफिल करने के लिए लेकर आ गया हूं। बच्चे मांग कर रहे थे सर Kingdom Animalia पढ़ाओ तो आप ही पढ़ाओ, यार आ गया हूं आपके लिए, बायो मैं ही पढ़ा रहा हूं, टेंशन मत लो, ठीक है। शुरुआत करें लेक्चर की। देखो आप लोगों को बस एक काम करना है, वीडियो को लाइक करना है स्टार्टिंग में ही और शेयर करना है, क्योंकि यार लोगों को पता नहीं चलता इतना मेहनत किया जा रहा है उनके लिए, वो भी फ्री में। ऐसा नहीं है कि कहीं हम चार्ज कर रहे हैं और कुछ लोग ऐसे भी होंगे हाँ फ्री तो मिल रहा है। यार एक चीज ना, इसको डिमोटिवेट मत करना। अगर हम फ्री कर रहे हैं ना तो कहीं ना कहीं इसके पीछे ना एक, एक स्वार्थ है मेरा। क्या स्वार्थ है बताओ? जो महाराष्ट्र में जो ना हर बच्चे तक free of cost quality education पहुंचाने का जो मेरा सपना है ना, जो मैंने दो साल पहले लॉकडाउन के समय देखा था, उसी को लगाकर यहां पे मैं रोज वर्कआउट कर रहा हूं। मतलब मेरे लिए वर्कआउट मतलब क्या है, रोज मेहनत करना। गले की बैंड बज जाती है दोस्तों, पढ़ा पढ़ा के पढ़ा पढ़ा के। आप देखो लगभग छब्बीस सौ वीडियो है हमारे JR tutorials पे। इसके अलावा जे आर टॉक्स है, जे आर जूनियर्स है, जे आर व्लॉग्स है दोस्तों, जे आर नेशनल स्टडी है, ठीक है। कई सारे चैनल है यार, सब पे मेहनत जारी है, ठीक है। बस बाकी को तो नहीं बोलूंगा, इसी चैनल को देख लो अच्छी तरीके से, आपको बहुत हेल्प होगा, ठीक है। वीडियो की शुरुआत करेंगे, ज्यादा टाइम नहीं लेंगे आप लोग का। चलो शुरुआत करते, कहां गया भाई, नेक्स्ट स्लाइड। तो सबसे पहले कीप स्टडिंग हार्ड, जितना हो सके हर चीज डाल दिया है हमने, अवेलेबल है वीडियोस पीसीएमबी चारों सब्जेक्ट के लिए, पढ़ो। कुछ भी डाउट है Instagram पे मुझे मैसेज कर सकते हो, डीएम कर सकते हो, मुझे स्टोरी में टैग कर सकते हो, टैग कर सकते हो, और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना हमारा, जिसका लिंक, सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। शुरुआत करते हैं वीडियो की। आज तीसरा लेक्चर है दोस्तों, जिसमें हम लोग सबसे पहले बात करेंगे फाइलम कोडेटा की। एक फाइलम कोडेटा होता क्या है, आपको अगर याद होगा इसके पहले के दो लेक्चर्स में हमने लगातार नोटोकॉर्ड, माफ करना, नॉन कॉर्डेटास पढ़ा था। नॉन कॉर्डेटास के टोटल दस फाइलम थे, पोरीफेरा हो गया, क्नेटोफोरा हो गया, क्निडारिया हो गया, ठीक है ना। फिर हमने देखा था प्लेटी हेलमिन्थिस, एस्केलमेंथिस, और उसके बाद फिर क्या था, एनालिडा था, आर्थ्रोपोडा था, ठीक है ना, एकाइनोडर्माटा था, हेमिकॉर्डेटा। ऐसे कुल मिला के दस नॉन कॉर्डेट्स कैटेगरी के फाइलम थे, दस कैटेगरीज थे, ये हमने डिस्कस किया था पूरा बेहतरीन तरीके से दो लेक्चर में। और उसके बाद नॉन कॉर्डेट्स जब खत्म हो जाता है तो आ जाता है कॉर्डेट्स। कॉर्डेट्स का मतलब क्या होता है, बिल्कुल आसान भाषा में अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करूं तो इसका मतलब होता है दोस्तों कि अगर कोई भी एनिमल के अंदर प्रेजेंस ऑफ नोटोकॉर्ड है, और नोटोकॉर्ड प्रेजेंस जरूरी नहीं है उसके पूरे लाइफ टाइम के दौरान एटलीस्ट उसके स्टार्टिंग अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज, यानी कि जब वो एम्ब्रियो के फॉर्म में होता है, आपको पता ही है फर्टिलाइजेशन के होने के बाद जाइगोट, जाइगोट के बाद एम्ब्रियो फॉर्म होता है, ये सब आपने टेंथ स्टैंडर्ड तक पढ़ लिया होगा। तो एम्ब्रियोनिक जो स्टेज होता है, स्टार्टिंग अर्ली लाइफ स्टेज होता है, उसमें भी अगर नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है, चाहे वो एकदम बोन के फॉर्म में प्रेजेंट हो, चाहे वो कार्टिलेज के फॉर्म में प्रेजेंट हो, यानी सॉफ्ट बोन के फॉर्म में भी प्रेजेंट हो, तो उसको नोटोकॉर्ड ही माना जाता है और उस एनिमल को कॉर्डेट्स के कैटेगरी में रखा जाता है, ठीक है। अब और क्या विशेषता है कॉर्डेट टाइप के जो एनिमल होते हैं, इसके पास गिल स्लिट्स प्रेजेंट होता है, पानी में है गिल्स प्रेजेंट है, जिसके हेल्प से वो अंदर ऑक्सीजन ले पा रहे हैं पानी के अंदर ही। साथ ही में इनके पास जो नर्वस सिस्टम होता है, जो नर्व कॉर्ड होता है, वो पूरा डॉर्सल होता है, जैसे ह्यूमन बीइंग में पीछे की तरफ से नर्व्स निकला हुआ है और फैला हुआ है, तो डॉर्सल साइड में यानी पीछे की तरफ नर्वस कॉर्ड पूरा पूरे बॉडी तक, पूरे बॉडी के लेंथ तक फैला हुआ है, हर हिस्से में जो भी शरीर में हिस्सा होगा उस पर्टिकुलर जानवर का उसी में फैला हुआ है, पूरा फैला हुआ है। जो हार्ट है वो प्रेजेंट है, वो भी वेंट्रल साइड आगे की तरफ, जैसे ह्यूमन बींग्स में होता है, क्योंकि कॉर्डेट्स में ही हम लोग आ जाते हैं, ठीक है। और आगे बहुत बड़ा, ये कॉर्डेट्स एक्चुअली बहुत बड़ा वास्ट टॉपिक है, धीरे धीरे जाएंगे, कोई बात नहीं। अब ये जो कॉर्डेट्स होता है जनरली कितने टाइप के होते हैं, तीन टाइप के कॉर्डेट्स होते हैं। कितने टाइप के कॉर्डेट्स है दोस्तों, तीन टाइप के, तीन कैटेगरी है कॉर्डेट्स के अंदर। पहला है यूरोकॉर्डेटा, दूसरा है सिफेलोकॉर्डेटा और तीसरा है वर्टिब्रेटा। हम जो आते हैं इस वर्टिब्रेटा में आते हैं, हम जो आते हैं ना ह्यूमन बींग्स का जो कैटेगरी वो इसके अंदर आता है, और ये हम लोग पढ़ेंगे आगे जाके, जब भी लेक्चर फोर्थ आएगा उसमें भी पढ़ेंगे। लेकिन ये तीनों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कि ये जो यूरोकॉर्डेटा क्या होता है, सिफेलोकॉर्डेटा क्या होता है और ये वर्टिब्रेटा क्या होता है, इसका पूरा डिटेल में क्लासिफिकेशन और कैरेक्टरिस्टिक स्टडी करेंगे। लेकिन आप लोग को एंड तक देखना है वीडियो, ज्यादा बड़ा वीडियो नहीं है, बहुत छोटा वीडियो है, लेकिन इसको एंड तक देखो, आपको हर एक चीज पता चलेगा। सबसे पहली बात करेंगे यहाँ पे सब फाइलम यूरोकॉर्डेटा की, ये क्या होता है यूरोकॉर्डेटा। भाई साहब कभी नाम भी नहीं सुना, कौन सा कैटेगरी है यूरोकॉर्डेटा। तो यूरोकॉर्डेटा का मतलब क्या होता है, सिंपल लैंग्वेज में बात करूं, it is also called as the Tunicata. सबसे पहले ट्यूनिकेटा कहा जाता है, और इसके पीछे यूरोकॉर्डेटा रीजन ये भी है कि सबसे पहले ना इनके पास जो नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है, यानी कि जो होना चाहिए नोटोकॉर्ड, तभी तो ये कॉर्डेट्स है ना, तो नोटोकॉर्ड जो प्रेजेंट है वो सिर्फ और सिर्फ पूंछ में प्रेजेंट होता है, और वो भी सिर्फ लार्वे स्टेज में। जब ये लार्वा होता है, आपको पता है ना कैटेगरीज कैसा होता है, जैसे मच्छर लार्वा बनता है, लार्वा से फिर जाके पूरा वो मच्छर एडल्ट बनता है, उस प्रकार से ये जो यूरोकॉर्डेटा के एनिमल्स होते हैं ना, इनका भी जो अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज होता है वो लार्वा स्टेज होता है। तो लार्वा स्टेज जब रहता है तो उनके पूंछ में, टेल में क्या होता है, नोटोकॉर्ड प्रेजेंट रहता है, सॉफ्ट बोन प्रेजेंट होता है, और इसीलिए इसका कैटेगरी रखा गया है कॉर्डेटा में। मतलब टेल में भी प्रेजेंट है लेकिन है ना, प्रेजेंट तो है, नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है, कार्टिलेज के फॉर्म में प्रेजेंट है लेकिन प्रेजेंट तो है, इसीलिए ये कॉर्डेटा है, करेक्ट है। तो कॉर्डेटा प्रेजेंट है और इसीलिए शायद इसका नाम यूरोकॉर्डेटा रखा गया, यानी टेल में प्रेजेंट है, that's why it is called as the Urochordata. और खास करके ये जो जानवर होते हैं इसमें, ठीक है, जैसे एग्जांपल है हर, हर, हर्डमैनिया हो गया, डोलियोलम हो गया, एग्जांपल आप देख सकते हो कितना विचित्र प्रकार का जानवर है, आप देख पा रहे हो, समुद्र में गहराई में रहता है। कहां रहता है? समुद्र के गहराई में, खारे पानी में, एक्सक्लूसिवली मरीन, खारे पानी के अलावा कहीं नहीं रह सकता, एकदम खारा पानी, समुद्र का गहराई, वहां पे रहता है। देखो इसका शेप देख सकते हो आप कैसा ये अलग ही टाइप का कुछ शेप है, इस प्रकार से शेप है इसका, देखो। और ये बहुत छोटे होते हैं, आपको दिखने में भले ही खतरनाक दिख रहे होंगे, इसका शेप काफी छोटा होता है, इसका बोलते हैं हर्डमेनिया। वैसे डोलियोलम है, ऐसे कई सारे और एग्जांपल्स हैं जो आपको देखने मिल जाएंगे। तो एक्सक्लूसिवली मरीन होते हैं और इनकी बॉडी जो होती है ये देखने में पास्ता लग रहा है, वो हम खाते हैं ना पास्ता <laughs> वैसे कुछ पास्ता लग रहा है ये, ठीक है, दो दो पास्ता आपस में चिपक जाते हैं ना, ऐसे वाले शेप वाले चिपक जाते हैं तो कैसा बन जाता है, वैसे ही लग रहा है। मतलब इनकी बॉडी जो है वो काफी ज्यादा क्या है, सॉफ्ट है, मऊ मऊ है, एकदम एकदम सॉफ्ट बॉडी है इसकी, समझ में आ रहा है, ठीक है। अब नोटोकॉर्ड जो प्रेजेंट है वो जैसे मैंने बोला टेल में है, वो भी लार्वा स्टेज में है, लेकिन जैसे मेटामॉर्फोसिस होगा क्या हो जाएगा, मेटामॉर्फोसिस, यानी कि जो लार्वा स्टेज है वो खत्म हो जाएगा और धीरे धीरे बॉडी की ग्रोथ होने लगेगी, मतलब जो उसका एक्चुअल साइज है, जो एक्चुअल लुक है उस एनिमल का जब आने लगेगा मेटामॉर्फोसिस के बाद, तो उसका जो नोटोकॉर्ड पहले से जो प्रेजेंट था वो खो जाएगा, यानी लॉस्ट हो जाएगा, वो खत्म हो जाएगा। मतलब सिर्फ इसका जो नोटोकॉर्ड प्रेजेंट था वो सिर्फ अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज यानी लार्वे स्टेज में ही प्रेजेंट था, उसके टेल में ही प्रेजेंट था, लेकिन जैसे जैसे मेटामॉर्फोसिस होता गया, ग्रोथ होता गया, उसका स्टेज खत्म हो गया, मतलब जो नोटोकॉर्ड था वो एब्सेंट हो गया, वहां पे चला गया, वैनिश हो गया वहां पे, ठीक है, समझ में आया। और इस जानवर के अंदर, मतलब इस जानवर मतलब जानवर ही बोलूंगा ना यार, एनिमल क्या कैटेगरी है ना, सब तो एनिमल्स ही है इसमें, चाहे छोटा कीड़ा हो वो भी एनिमल ही माना जाता है, क्योंकि हम पढ़ रहे क्या है, Kingdom Animalia, तो सब एनिमल्स ही है, हम लोग भी एनिमल ही है, जानवर ही है हम लोग भी, ठीक है ना। जो बोलते हैं ना तू जानवर है यार, सही बात है, सही बात है यार, हम जानवर ही है। Human beings is also animal, it is considered as the kingdom Animalia ना, it is a part of kingdom Animalia. तो हम लोग भी तो जानवर ही हुए, लेकिन we are the social animal, we can talk, we can walk, we can do whatever you want to do, <laughs> ठीक है, हम लोग कर सकते हैं। तो इसके अंदर फैरिंग्स प्रेजेंट है। फैरिंग्स क्या होता है, जैसे ह्यूमन बींग्स में यहाँ फैरिंग्स होता है, जो हमने ऑक्सीजन लिया ना तो इसके थ्रू लैरिंग्स में जाता है, तो इधर फैरिंग्स होता है, इधर लैरिंग्स होता है, फिर उसके बाद विंड पाइप के थ्रू, ट्रेकिया के थ्रू हमारे लंग्स में जाता है। वैसे इसमें भी ना फैरिंग्स प्रेजेंट है और इसमें कई सारे गिल्स प्रेजेंट होते हैं ताकि वो जो पानी में रहते हैं उसमें से वो ऑक्सीजन ले सके। गिल स्लिट इसके अंदर प्रेजेंट है और सर्कुलेटरी सिस्टम भी प्रेजेंट है। देखो मतलब कहीं ना कहीं इनके अंदर सर्कुलेशन हो रहा है, ब्लड सर्कुलेशन हो रहा है, लेकिन क्लोज टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम है। एग्जांपल है इसका हर्डमैनिया, डोलियोलम, ये कुछ एग्जांपल्स आप लोग याद रखना। बहुत सिंपल टॉपिक है, कभी कभार ही पूछता है, ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू, लेकिन आपको पढ़ना है, आ सकता है। कभी कभी तीनों टाइप पूछ लेता है कि एक्सप्लेन the Chordata, direct पूछ देगा तो बताना पड़ेगा। कभी कभी अच्छे से शॉर्ट नोट पूछेगा तो write a short note on phylum Urochordata पूछ दिया अचानक से, तो दो चार पॉइंट्स आप कैरेक्टरिस्टिक याद कर लो, कुछ एग्जांपल याद करो, एक डायग्राम याद कर लो। डायग्राम बहुत मैंडेटरी नहीं है, ठीक है, सॉरी डायग्राम बहुत मैंडेटरी नहीं है, लेकिन फिर भी काम हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक, यूरोकॉर्डेटा समझ में आ गया। दूसरा कैटेगरी हमारा सिफेलोकॉर्डेटा। अब इसका मतलब क्या होता है सिफेलोकॉर्डेटा? सबसे पहली बात, ये जानवर जो होते हैं एक्सक्लूसिवली मरीन है, सिर्फ और सिर्फ पानी की गहराई में रहते हैं। बट इसको सिफेलोकॉर्डेटा क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसका जो शेप होता है वो छोटी मछली जैसा होता है, ठीक है, मतलब it is also called as the lancets. और लैंसेट्स का मतलब होता है एकदम बारीक बारीक छोटी छोटी मछलियां। आपने देखा होगा एकदम छोटी छोटी मछली होती है, लेकिन एक्चुअल में ये मछली नहीं है। मछली का कैटेगरी आना बाकी है अभी, अभी तो हम लोग उसके पहले के ही पढ़ रहे हैं। मछली आएगा, पाइसेस जिसको बोलते हैं वो आएगा, टेंशन मत लो। तो ये जो है लैंसेट्स कहा जाता है, जो कि स्मॉल फिश लाइक एनिमल्स होता है, लेकिन फिश नहीं होता, फिश जैसा दिखने वाला एनिमल है ये, लैंसेट्स कहते हैं, जो कि यूरोकॉर्डेटा के कैटेगरी का आ जाता है। और इनकी साइज आप देखोगे तो less than five centimetre in length, मतलब ये दिखने में इतना बड़ा दिख रहा है, that is called as the amphioxus. This is the example, याद रखना क्या ये एम्फिऑक्सस है, जो कि यूरोकॉर्डेटा का बेस्ट एग्जांपल है, याद रखने के लिए इजी। तो दिखने में एक मछली जैसा दिख रहा है छोटा, लेकिन साइज कितना है, सिर्फ पांच सेंटीमीटर से बड़ा नहीं हो सकता, लेस देन होएगा। पांच सेंटीमीटर कितना होता है यार, इतना इतना होता है पांच सेंटीमीटर, सिर्फ इतना। तो इतना पांच सेंटीमीटर मतलब सोचो इतनी छोटी सी वो एक एनिमल है, फिश जैसे दिखने वाली, लेकिन फिश नहीं है, ठीक है। Live in the soft marine sediments, यानी कि जो समुद्र का जो तट होता है, आप जानते हो समुद्र, ये समुद्र का तट है, ये आपका तट है नीचे का, तो आधा जो पार्ट है इसका, आधा से ज्यादा 90% जो पार्ट है ना, ये अपने समुद्र का जो जमीन होता है, समुद्र के अंदर जो गहराई होती है उसके अंदर घुस जाता है, मतलब बरी हो जाता है अंदर खुद, मतलब मुंडी उंडी सब घुसा के अंदर ना जमीन के अंदर दफन हो जाता है जाके, लेकिन जिंदा रहता है भैया, ठीक है। देख, देख सकते हो आप, थोड़ा सा ही पार्ट है, वेस्टिब्यूल वाला पार्ट है यहाँ पे, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि ये मराइन सेडिमेंट्स में अंदर एकदम डूब के रहता है अच्छी तरीके से। नोटोकॉर्ड जो है इसके बॉडी में प्रेजेंट रहता है थ्रू आउट द बॉडी, आप देख पा रहे हो नोटोकॉर्ड, ठीक है, थ्रू आउट द बॉडी, ये पूरा का पूरा क्या है, ये जो नोटोकॉर्ड है, नोटोकॉर्ड पूरा पूरा नोटोकॉर्ड जो है इसके बॉडी में प्रेजेंट है। जैसे हमारे हड्डी, रीढ़ की हड्डी प्रेजेंट है ना पूरा पीठ तक, वैसे इसके बॉडी में throughout the length of the body, जितना बॉडी लंबा है उतना ही उसके अंदर नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है। फिर post anal tail is present, तो एनल टेल यानी कि जो एनल जहां पे रहता है, एनस जहां पे रहता है, उसमें एनल टेल भी जो है वो प्रेजेंट है। यहाँ पे क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम है, ऑब्वियसली सर्कुलेशन हो रहा है मतलब, और ब्लड जो है इसके अंदर प्रेजेंट है लेकिन विदाउट पिगमेंट, यानी कोई पिगमेंट नहीं होता है। हमारा खून लाल कलर का होता है क्योंकि लाल पिगमेंट है, RBC red blood corpuscle pigment present है, इसके अंदर कोई पिगमेंट नहीं है, तो इसका कलर होगा, ब्लड का कलर क्या होगा, कलरलेस होगा, क्योंकि कोई पिगमेंट ही नहीं है। एग्जाम्पल एम्फिऑक्सस याद रख लेना, ठीक है। समझ में आ गया दोस्तों कितना इजी था ये वाला टॉपिक। सब फाइलम यूरो नहीं, यूरो नहीं हो गया यूरो, ये दूसरा है सिफेलोकॉर्डेटा, समझ में आ गया। अब तीसरा पढ़ेंगे जिसका नाम है दोस्तों वर्टिब्रेटा, तीसरा टाइप, तीसरा सब फाइलम क्या है, वर्टिब्रेटा। वर्टिब्रेटा का मतलब क्या है, इसमें नोटोकॉर्ड जो है ना वो रिप्लेस किया जाता है कार्टिलेजिनियस या फिर बोनी वर्टिब्रल कॉलम से। मुझे एक बात बताओ, नोटोकॉर्ड का मतलब होता है सिंपल सा एक सीधा सीधा हड्डी, लेकिन हमारे शरीर में आप देखोगे, कभी देखा है स्केलेटन, देखा ह्यूमन बीइंग का? रियल में नहीं देखा होगा, टीवी में तो देखा होगा। तो स्केलेटन जो होता है ना हमारे शरीर का, अगर आप देखोगे, यहाँ पे मैं थोड़ा अच्छे से ड्रॉ करने की कोशिश करता हूं थोड़ा कलर के साथ। यहाँ पे इस प्रकार से मेन हड्डी रहती है बीच की, और साइड साइड में आप देखोगे ना इस प्रकार से ऐसा बोन अटैच होता है, ठीक है, इस प्रकार से ऐसा बोन होता है, मतलब एकदम स्क्वायर नहीं होता है, इस प्रकार से होता है, ठीक है ना, इस प्रकार से ऐसा बोन्स प्रेजेंट होता है। ऐसी हड्डी होती है पीछे की, रीढ़ की हड्डी, रीढ़ की हड्डी हमारी पीछे होती है। तो इस चीज को कहते हैं वर्टिब्रल कॉलम। क्या कहते हैं? वर्टिब्रल, स्पेलिंग गलत लिख दिया यार, चेक करो वापस से, कोई बात नहीं, चलो होता है। वर्टिब्रल कॉलम क्या कहते हैं दोस्तों? वर्टिब्रल कॉलम। मतलब सिर्फ और सिर्फ ये होता तो ये कह रहेगा नोटोकॉर्ड नॉर्मल सा एक हड्डी, लेकिन उसके साइड में सपोर्टिंग बोन्स भी होते हैं, लंबर बोलते हैं इसको, हम लोग ऐसे ऐसे कर पा रहे हैं, that is nothing but the vertebral column. मतलब ये हायर एनिमल्स होते हैं। तो वर्टिब्रेटा जो टाइप का एनिमल है उसमें नोटोकॉर्ड जो पतला सा होता था वो नहीं है, उसको कौन रिप्लेस कर रहा है? कार्टिलेज से बना हुआ या फिर बोन से बना हुआ वर्टिब्रल कॉलम। तो इस प्रकार का स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है उसकी पूरी बॉडी में। मछली का कांटा देखा है कैसा रहता है? एक कांटा और उसके साइड में बोन्स निकले होते हैं। मछली खाते हो ना यार, बहुत सारे लोग खाते होंगे यार ऑब्वियसली, ठीक है ना, महाराष्ट्र में तो काफी ज्यादा खाया जाता है, ठीक है मछली मेरा तो फेवरेट है भाई, वो क्या नाम है उसका, पापलेट, ठीक है, पापलेट जो है वो मेरा फेवरेट मछली है, मैं खाता हूँ, कोई बात नहीं, खाना चाहिए, जिसका जैसा इच्छा है वो खाना चाहिए, कोई जबरदस्ती नहीं। बहुत सारे लोग बोलते हैं वीगन होना चाहिए, एक, एक एज होने के बाद हो जाना चाहिए। अगर आपको लगता है कि बस हो गया अभी मेरे लाइफ में वीगन बन जाओ, तो अभी फिलहाल में मैं नॉन वेज हूँ, हो सकता है पांच साल के बाद मैं सब कुछ छोड़ दूं और मैं वीगन बन जाऊं, यानी कि कुछ नहीं खाऊंगा, नॉन वेज सब छोड़ दूंगा, तो ऐसा भी कर सकता हूं मैं, ठीक है। अब जैसे मैंने बोला कि जो वर्टिब्रेटा है, ये वर्टिब्रल कॉलम अगर किसी इंसान, इंसान नहीं बोल सकते, इंसान तो चलो है ही, लेकिन किसी भी जानवर के अंदर, कोई भी पर्टिकुलर एनिमल के अंदर अगर सिर्फ एक बोन नोटोकॉर्ड नहीं, उसके जगह पे वर्टिब्रल कॉलम प्रेजेंट है, तो उस जानवर को हम लोग कहेंगे वर्टिब्रेटा कैटेगरी का जानवर, ठीक है, समझ में आ गया? ओके। अब ये जो वर्टिब्रेटा, इसके अंदर दो डिवीजन है, दो टाइप्स है, मतलब एक है अगाथोस्टोमेटा और दूसरा है गनाथोस्टोमेटा। क्या बोलते हैं? पहला है अगाथो, अगाथोस्टोमेटा, दूसरा है ग्नाथोस्टोमेटा। अब इसका मतलब क्या होता है समझते हैं। पहला है अगाथोस्टोमेटा। तो अगाथोस्टोमेटा क्या होता है? It is the lowest primitive vertebrates, मतलब सबसे पुराने जमाने के सबसे पहले वर्टिब्रेट्स जो होंगे, जिनके पास वर्टिब्रल कॉलम आया होगा नोटोकॉर्ड को रिप्लेस करके, वो ये टाइप के जानवर होते हैं, यानी कि अगाथोस्टोमेटा के होते हैं। और इसके अंदर सब डिवाइड होता है, जैसे ये क्या पढ़ रहे हो आप, फाइलम पढ़ रहे हो, सब फाइलम पढ़ रहे हो, सब फाइलम के अंदर आ जाएगा क्लास। तो इसका क्लास क्या है? साइक्लोस्टोमेटा, मतलब इसके अंदर का अंदर का कैटेगरी, मतलब ये वर्टिब्रेटा किसका कैटेगरी है? कॉर्डेटा का। तो कॉर्डेटा के अंदर तीन टाइप थे, यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा, वर्टिब्रेटा, ठीक है। यूरोकॉर्डेटा पढ़ लिया, सिफेलोकॉर्डेटा पढ़ लिया, अब वर्टिब्रेटा पढ़ रहे हो। वर्टिब्रेटा के अंदर भी एक कैटेगरी है जो कि है साइक्लोस्टोमेटा, वो भी किसके अंदर में? अगाथोस्टोमेटा के अंदर। मतलब वर्टिब्रेटा के अंदर अगाथोस्टोमेटा, अगाथोस्टोमेटा के अंदर भी एक कैटेगरी है साइक्लोस्टोमेटा। तो ये साइक्लोस्टोमेटा के जानवर कैसे होते हैं? जॉलेस होते हैं, जबड़े नहीं होते। हमारे पास जॉ है, देखो ये जा है ना जॉ, जिनमें टीथ प्रेजेंट है, तो ये जॉलेस होते हैं। जैसे ईल होता है, ईल मछली देखा है, सांप जैसी एक मछली होती है, काली कलर की ईल मछली, तो ईल लाइक एनिमल होता है। स्किन काफी ज्यादा सॉफ्ट होता है, नो स्केल्स, उनके शरीर के ऊपर कोई भी स्केल्स नहीं होता है। जो मछली के ऊपर स्केल्स होता है ना, जो मछली खरीदने जाते हो तो ऐसा निकाल के देता है स्केल्स, वो स्केल्स प्रेजेंट नहीं होता है। सकिंग सर्कुलर माउथ होता है, माउथ ऐसा होता है कि सक कर सके किसी चीज को, मतलब दांत तो होते नहीं है ना, जॉ नहीं, जबड़े है ही नहीं, तो डायरेक्ट वो चीज को वो सक करके खा सके, तो इस प्रकार की दांत होती है। Example Petromyzon is the best example, जिसको सी लैम्प्रे भी कहते हैं, दिस इज द एग्जांपल। ये ऐसे मछली होती है, मछली नहीं है ये, मछली नहीं है, माफ करना, ये मछली नहीं, मछली जैसे दिखने वाला जानवर है जिसको साइक्लोस्टोमेटा के नाम से जाना जाता है। इसका नाम क्या है? सी लैम्पसी, सी लैम्प्री, और इसको पेट्रोमाइजन भी कहते हैं, याद रखना। ये क्या पढ़ा हमने? अगाथोस्टोमेटा। अब दूसरा कैटेगरी है गनाथोस्टोमेटा। अब गनाथोस्टोमेटा जो है ये दो सुपर क्लास में डिवाइडेड है, दो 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 सुपर क्लास है इसके अंदर। पहला है पाइसेस, जिसको बोलते हैं हम लोग मछली, मछली जल की रानी है, तो जितने भी दुनिया में फिश है उस पाइसेस के कैटेगरी में आ जाएंगे। और दूसरा है टेट्रापोडा। तो टेट्रापोडा मतलब क्या होता है? पहली बात तो पाइसेस के अंदर फिन्स होते हैं, तैरने के लिए फिन्स होते हैं, और टेट्रापोडा ऐसे जानवर होते हैं जैसे मेंढक सुना है, फ्रॉग, टोड, ये इसके अंदर आ जाते हैं, जिसके अंदर चार लिम्स होते हैं, दोनों हाथ, दो हाथ, दो पैर, वो इसके अंदर आ जाते हैं। तो ये सभी चीज डिटेल में अगले लेक्चर में आएगा, जिसमें हम लोग पाइसेस को और टेट्रापोडा के, उसके आगे फिर आएंगे रेप्टाइल्स आएंगे, एव्स आएंगे, बर्ड्स मतलब फिर ह्यूमन बींग्स आएंगे, और ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। मतलब हार्डली एक या दो लेक्चर के अंदर ये बचा कुचा जो टॉपिक्स है उसको कंप्लीट कर देंगे। तो इसी के साथ आज का टॉपिक होता है समाप्त, और उम्मीद करता हूं काफी ज्यादा आपने एंजॉय किया होगा आज के इस लेक्चर में। तो यार बस ऐसे ही वीडियोस देखो, प्यार दिखाओ और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर करके बताओ, क्योंकि अगर ये मेहनत जो हम लोग कर रहे हैं ये अपने दोस्तों तक नहीं पहुंचाओगे आप लोग, तो ये मेहनत जो है, एनर्जी जो है, ये वेस्ट इधर ही हो जाएगी। तो इतना हार्ड जो मेहनत हो रहा है ना, वो सिर्फ आपके लिए हो रहा है, तो प्लीज शेयर टू एवरीवन, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करना, शेयर जरूर से करना, और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब जरूर से करना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.